नमस्कार मैं शेकर अरुपल आपका स्वागत करता हूँ ग्राउंड रिपोर्टर के वाइरल सच में सोशल मीडिया यानि की वो प्लेट्फॉर्म जहां पर आप आसानी से अपनी सूचना दूसरे कोने तक पहुँचा सकते हैं लेकिन इतनी अच्छी सुविदा होने के बावजूद भी लोग इसका किस तरह से फायदा उठाते हैं यह आजकल आम हो गया है कोई भी खबर हो, कोई भी भ्रम भेलाना हो, सबसे पहले सोशल मीडिया पर दाओ लगाना होता है किसी को अपमानित करना हो, या किसी का नाम बढ़ाना हो, दाओ खेला जाता है सोशल मीडिया पर क्योंकि सोशल मीडिया एक ऐसा प्रेटफॉम है, जो हर छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्ग आदमी तक के हाथ में रहता है मोबाइल पर सोशल मीडिया पर एक्टिव रहना आजकल ट्रेंड बन गया है वहीं सोशल मीडिया पर आजकल एक तस्वीर बहुत बाइरल हो रही है इस तस्वीर में दिखाया गया है कि किस तरह से कमलनात राजीव गांधी को अपनी गाड़ी में बिठा कर ले जा रहा है साथ ही में एक लाइन भी जोड़ी गई है जिसमें लिखा गया है कि किस तरह से देखिए एक ड्राइवर मुख्यमंत्री बन गया साथ में यह भी दर्शाय गया है कि किस तरह से कमलनात एक ड्राइवर होते हुए अब दो अरब से ज़्यादा की संपत्ती के मालिक है वहीं इसकी खास बात यह है तस्वीर की कि इसमें एक पंचलाइन जोड़ी गई है साथ में लिखा गया है कि यह तस्वीर बहुत ही मुश्किल से बरामत की गई है यानि कि बहुत मुश्किल से खोश कर निकाली गई है ग्राउंड रेपोर्टर की ठीम में जब इस तस्वीर की तहकीकात करना चाहे ही तो सबसे पहला हमारे सामने सवाल था कि आखिर ये तस्वीर आई कहां से क्योंकि वाइरल पोस्ट में ये लिखा हुआ है कि ये तस्वीर बहुत मुश्किल से प्रात्की गई है तो पदाच्छला कि ये पोस्ट कमलनाथ ने अपने टुईटर एकाउंट से 20 अगस्ट 2018 को डाली थी जी हाँ भी सगत यानि की हमारे पूर्व प्रधान मंत्री स्वरगीर राजीव गांदी का चन्द दिन इस दिन डाली गई से ये पोस्ट कमलनाथ के ओफिशल टुईटर एकाउंट पे जहां उन्होंने इस पोस्ट के साथ में लिखा था कोई वेक्ति अपनी पुरानी यादों को ताजा करने के लिए कुछ डालता है सोचल मीडिया पर वहीं लोग चलते हैं उसको उल्टा भुनाने में तस्वीर में दिखाया गया है कि किस तरह से कमलनाथ राजीब गांधी के बेगलमिट ड्राइवर सीट पे बैठे हुए हैं आपको बता दें कि इस पोस्ट भी यह भी लिखा है कि एक ड्राइवर कैसे अरब पती हो गया तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि कमलनाथ कोई छोटे मोटे घर के वेक्ती रहीं उनके पिता बहुत ही धनाडे थे कहा जाता है कि जब कमलनाथ के पिता बरेली अपना गाउँ छोड़ कर कॉलकता पहुँचे थे तो वे अपना घर स्कूल को दान दे कर आये थे वहीं कमलनाथ ने उस समय के सबसे महंगे स्कूल में अपनी पढ़ाई लिखाई की है उस स्कूल में पूर्व प्रधान मंत्री इंदरा गांधी के बेटे संजे गांधी भी पढ़ा करते थे इतने बड़े स्कूल में इतने धनाध्य परिवार का बच्चा आके ड्राइवर क्यों वहीं आपको बता दे कि इन्होंने अपनी शिक्षा जेवियर कॉलेज से पूरी की जो उस समय के से माने हुआ कॉलेज हुआ करता था पिता धनाध्यम शिक्षा दिक्षा बहुत अच्छी उसके बाद ड्राइवरी क्यों अब भाई कोई अपने परिजित के साथ क्या गाड़ी पे बैठा नहीं सकता वहीं आपको बता दें यहां पोस्ट में एक चीज और जोड़ी गई है कि किस तरह से कमलनाथ कुछी समय में अरब पती हो गए अरे भाईया आपको बता दें कि अरब पती तो पहले ही थे मनमुहन सिंग की सरकार में सबसे अमीर केंद्री मंत्री का दरजा कमलनाथ को प्राप्त है कमलनाथ के पास जो दो अरब की समपत्ती वो आज से साथ आठ साल पहले हुआ करती थी यहां आपको यह भी बता दे कि 2011 में जब उनकी समपत्ती का आंख्रन यानि कि कमलनाथ की समपत्ती का आंख्रन किया गया था तब वो 273 करोड थी वहीं 2014 में चुनाव आयोग को दिये हलक नामे में उन्होंने अपनी समपत्ती को 187 करोड बताया भाई आप तो समझ गए होगे ना इतना करोड पती आदमी इतना पैसे वाला आदमी इतना पड़ा लिखा आदमी ड्राइवरी कर ही नहीं सकता इसके साथ ही अब आप सोच रहे होंगे कमलनाथ के पास आखिर इतनी पूझी आई कहां से भाई आपको बता दें कि कमलनाथ के परिवार के नाम 20 कमपनियां हैं 20 से जादा कमपनियों उनके परिवार और उनके सम्मंध है और उनके ट्रस्ट भी चलते हैं इन कमपनियों और ट्रस्टों में जब हजारों लोग हजारे इंप्लॉई लगे हुए हैं तो जब उनको परिवार चल रहा है तो उनका मालिक करोड़ पती तो हो गई तो ये है सीधी साधी बात अभी भी आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह से इस फोटो को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है तो आपको बता दें कि जब 1980 में इंद्रागांधी छिंदवाड़ा आई थी तब उन्होंने कमलनात को वहां की लोगों को सौपते हुए कहा था कि ये मेरा तीसरा बेटा है इसको मैं आपको सौपरी हो और आपको इसको जिताना है अब एक छोटा भाई अपने बड़े भाई को लेकर अगर गाड़ी में जा रहा है उसको बैठा के घुमा रहा है तो ड्राइवर थोड़ी न हो जाएगा